Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. तो आज हमारा टॉपिक है महाराणा प्रताप। तो देखिए, भारतीय इतिहास में राजपूताने का बहुत ही गौरवपूर्ण स्थान रहा है। यहाँ के जो राजपूत थे, इन्होंने देश के लिए, धर्म, स्वाधीनता की रक्षा के लिए अपने प्राणों का बलिदान देने में कभी भी संकोच नहीं किया था। तो ये सभी जानते हैं, वीरों की इस भूमि में राजपूतों के छोटे बड़े अनेक राज्य रहे जिन्होंने भारत की स्वाधीनता के लिए संघर्ष किया था। तो इन्हीं राज्यों में मेवाड़ का अपना एक विशिष्ट स्थान है। इसमें इतिहास के बप्पा रावल, महाराणा हमीर, महाराणा कुंभा, महाराणा सांगा, उसके बाद हमने महाराणा उदय सिंह के बारे में जाना। तो वहीं पर वीर शिरोमणि महाराणा प्रताप ने भी जन्म लिया था। तो मेवाड़ जो है एक विशिष्ट स्थान रहा है यहाँ पर, जहाँ पर इतने वीर लोगों ने जन्म लिया। तो आज हमारे टॉपिक में हम पढ़ेंगे महाराणा प्रताप। तो इनकी महानता की परिभाषा तो जितनी भी दी जाए उतनी कम ही है। महाराणा प्रताप का जो शासनकाल रहा 1572 से पंद्रह ईस्वी का, और इनके जो बचपन का नाम था वह था कीका। इन्हें कीका कहकर पुकारते थे, मेवाड़ का कीका। तो इनका क्या था, उपनाम था। इनके पिता थे उदय सिंह। तो उदय सिंह जो थे, इनके दो रानियां थी, जयवंताबाई और दूसरी रानी भटियाणी धीरबाई। ठीक है, तो धीरबाई जो थी उन्हें ये सबसे अधिक प्रेम करते थे, उनकी सभी बातों को मानते थे। तो इन्होंने क्या किया था कि जो प्रताप थे जयवंताबाई के पुत्र, ये तो थे बड़े और जगमाल था छोटा, लेकिन उदय सिंह ने रानी धीरबाई के प्रभाव में आकर अपना उत्तराधिकारी जो है वह जगमाल को बना दिया था। और लेकिन बाद में क्या होता है कि जो प्रताप हैं वो अपने नाना अरखेराज की मदद से क्या करते हैं, जगमाल को गोगुंदा से बाहर निकलवा देते हैं। क्यों निकलवा देते हैं? क्योंकि जैसे ही जगमाल गद्दी पर बैठता है तो वह प्रजा पर अत्याचार करना शुरू कर देता है, उसके अंदर घमंड आ जाता है, किसी की नहीं सुनता है। तो प्रताप जो है उसको समझाते भी हैं लेकिन वह नहीं सुनता है। तो यहाँ पर अरखेराज जो पाली के सोनगरा चौहान थे, उनकी मदद से प्रताप जगमाल को वहां से निष्कासित करवा देते हैं और जगमाल जो है वह मुगलों की शरण में चला जाता है। और वहीं पर जो अकबर है जगमाल को जहाजपुर और आंधी की जो जागीर है वह दे देता है। और जैसे उदय सिंह की मृत्यु होती है उसी दिन राणा प्रताप जो है उनका राजतिलक वहां की प्रजा के द्वारा कर दिया जाता है, क्योंकि जो महाराणा प्रताप जो थे उनको प्रजा जो है वह बहुत अच्छे नजरिए से देखती थी। राणा प्रताप का जो विवाह है वह अजबदेव पवार से हुआ था पंद्रह ईस्वी में। इनका जन्म देखिए विक्रम संवत ज्येष्ठ शुक्ल तृतीय यानी कि गर्मियों के दिन में, उस दिन रविवार था, इनका जन्म हुआ था 9 मई 1540। तो ये डेट याद रखिएगा, एग्जाम में पूछी जाती है। कटारगढ़ कुंभलगढ़ में बादल महल में हुआ था और ये हमें नैन्सी रिख्यात ग्रंथ से पता चलता है। तो एग्जाम में ये पूछा जाता है जन्म के बारे में, याद रखिएगा कि 9 मई 1540 को इनका जन्म कुंभलगढ़ में हुआ था। वहीं देखिए राज तिलक जो है वह 28 फरवरी 1572 को होता है, जब ये 32 वर्ष के थे और 32 वर्ष के जब हुए थे तब राणा उदय सिंह की मृत्यु हो गई थी। तो गोगुंदा में महादेव पहाड़ी पर, गोगुंदा में महादेव पहाड़ी पर ही प्रजा ने इनका राज तिलक कर दिया था। दूसरी बार जब इनका राज तिलक होता है वह कुंभलगढ़ में होता है और इसमें जो मारवाड़ के चंद्रसेन थे वो भी शामिल हो जाते हैं। और यहाँ पर देखिए जब गोगुंदा में इनका राजतिलक होता है तो कृष्णदास चुंडावत, कृष्णदास चुंडावत ने प्रताप की कमर पे कटार बांधी थी। नेक्स्ट देखिए राणा प्रताप का जो घोड़ा था उसका क्या नाम था? चेतक था और हाथी का नाम था राम प्रसाद। तो देखिए रीट में क्वेश्चन आया था ये कि राणा प्रताप के हाथी का क्या नाम था, तो कई बच्चे जो हैं जिन्होंने पढ़ा ही नहीं था राम प्रसाद, वो चेतक जो घोड़ा था उसको करके आ गए थे, लेकिन बाद में उन्हें पता चला था कि ये गलत है। तो घोड़े का नाम क्या था? चेतक, जो कि बार-बार आप लोगों ने सुना था, इस वजह से उन गलती हुई होगी। और हाथी का नाम था राम प्रसाद। इसी राम प्रसाद का नाम बदलकर अकबर ने क्या रख दिया था? पीर प्रसाद रख दिया था। ठीक है, मृत्यु जो है यह इनकी कहाँ हुई थी? चावंड बांडोली में इनकी मृत्यु हुई थी। तो इतना आपको याद रखना है। अब देखिए कि जो राणा प्रताप थे इनके भाले का वजन था बयासी किलो, ठीक है, इक्यासी या बयासी किलो था, जो कि हमेशा ये अपने हाथ में रखते थे। और इनका जो वस्त्र था, इनका जो वस्त्र था वह 70 से 80 किलो तक का था, ठीक है। तो सत या 70 से 80 किलो के बीच में इनका जो कवच था वह ये पहनते थे। इनके हाथ में जो तलवार होती थी वह 55 किलो की होती थी। यानी कुल मिलाकर जो है ये 200 के लगभग, 200 किलो के लगभग हमेशा अपने शरीर पे या हाथ में वजन जो है उठाकर युद्ध करते थे, ठीक है। तो सोचिए तब उनकी शक्ति क्या रही होगी जब इतना वजन जो है वह लेकर चलते थे। और इस वजन के साथ ही यह रणभूमि में दुश्मनों से पूरा दिन लड़ना जो है इनके लिए कोई मामूली बात नहीं थी, क्योंकि ये हमेशा ही लेकर रखते थे। आप या मैं अगर इतना सारा वजन लेकर चलेंगे तो हम खड़े ही नहीं हो पाएंगे। तो राणा प्रताप ने इतने सारे वजन के साथ अकबर की सेना का जो है वह बहुत कड़े मुकाबला किया था।
राणा प्रताप का जो दरबारी विद्वान था उसका नाम है चक्रपाणि मिश्र। याद रखना है इसको, दरबारी विद्वान कौन थे राणा प्रताप के? चक्रपाणि मिश्र। एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो ये जो चक्रपाणि मिश्र थे ये महाराणा प्रताप के क्या थे? दरबारी पंडित थे और ये एक उच्च कोटि के विद्वान थे। इन्होंने अपने ग्रंथों के माध्यम से पर्यावरण और कृषि संबंधी जो भी परिस्थितियां थी उनका भली भांति जो है विवेचन किया था। ठीक है, इन्होंने कई रचनाएं लिखी थी जैसे राज्य अभिषेक पद्धति, वृक्ष आयुर्वेद, विश्व बल्लभ, मुहूर्तमाला और व्यवहार दर्श। ठीक है, तो याद रखना है, एग्जाम में पूछा जा सकता है, चार ऑप्शन दे दिए जाएंगे जिसमें एक ऑप्शन जो है अन्य कोई और दे दिया जाएगा। तो राज्य अभिषेक पद्धति, वृक्ष आयुर्वेद, विश्व वल्लभ, मुहूर्तमाला और व्यवहार दर्श। अकबर ने देखिए महाराणा प्रताप के पास मुगलों की अधीनता स्वीकार करने के लिए शिष्टमंडल भेजे थे। अब अकबर जो है वह क्या चाहता था कि जो राजपूत हैं वो हमेशा अधीनता जो है स्वीकार करते रहें मुगलों की, तो उन्होंने महाराणा प्रताप के पास जो है शिष्टमंडल भेजे थे। तो इनका क्रम जो है एग्जाम में कई बार पूछा गया है। तो यहाँ पर देखिए ट्रिक लिखी हुई है जो कि मैंने आपको पहले भी कई बार बताई है। जमा भटो, जा से क्या हो गया जलाल खां, माँ से हो गया मान सिंह, भा से हो गया भगवंत दास और टो से हो गया टोडरमल। ठीक है, तो भारमल के बेटे देखिए भगवंत दास थे और भगवंत दास के बेटे मान सिंह थे। तो भारमल जो सबसे पहले राजपूत जिन्होंने अकबर की अधीनता स्वीकारी थी, तो उन्होंने अपने पुत्र और जो पौत्र था यानी पोता जो था उन दोनों को ही अकबर की अधीनता स्वीकार करने के लिए मना लिया था। तो यहाँ पर शिष्टमंडल में जो चार भेजे थे, जलाल खां, मान सिंह, भगवंत दास और टोडरमल। तो जलाल खां को कब भेजा था? नवंबर 1572 को। जून में भेज 1573 को मानसिंह को भेजा, अक्टूबर 1573 को भगवंत दास को भेजा और टोडरमल को भेजा था दिसंबर 1573 को। लेकिन फिर भी प्रताप ने अधीनता स्वीकार नहीं की। तो अकबर ने जो प्रताप है उसको बंदी बनाने की सोची, तो योजना बनाई उसने। उसने अजमेर के संग्रहालय, जिसे मैगजीन भी कहते हैं, तो उसमें यह योजना बनाई थी। ये एग्जाम में आपके पूछा जा सकता है कि अकबर ने प्रताप को बंदी बनाने की जो योजना है वह कहाँ बनाई थी, तो अजमेर के संग्रहालय में बनाई थी। अब देखिए 3 अप्रैल 1576।
मानसिंह जो है उनको भेजा जाता है, तो वो रवाना होते हैं कब? 3 अप्रैल 1576 को। दो महीने तक वह मांडलगढ़ में रहता है और फिर नाथ द्वारा मोलेला गांव में पड़ाव डालते हैं। कहाँ डालते हैं? मोलेला गांव में। इसकी सूचना जो है वो प्रताप को लगती है। प्रताप जो है वो अपना पड़ाव हल्दी घाटी में डालते हैं। अब युद्ध की जो योजना है वो बनाई जाएगी, इसीलिए सभी अपना अपना पड़ाव डालते हैं। मानसिंह अपना पड़ाव जो है वह नाथ द्वारा मोलेला गांव में डालते हैं और वहीं प्रताप जो है वह अपने सैनिकों के साथ हल्दी घाटी में गोगुंदा और खमनोर की पहाड़ियों के बीच में है हल्दी घाटी, यहाँ अपना पड़ाव डालते हैं। तो अब वो दिन आ जाता है जब राणा प्रताप और अकबर के बीच में क्या होगा, युद्ध होगा। तो यह घटना है 18 जून या 21 जून 1576। तो आपको याद रखनी है 21 जून 1576, ठीक है, क्योंकि rbse की बुक में है 21 जून। वहीं 18 जून भी कई गाइडों में या बुकों में कहीं आपको मिलेगा, ऑथेंटिक बुकों में भी मिलेगा 18 जून, लेकिन एग्जाम में यदि ये डेट आती है तो या तो 21 जून आएगी या 18 जून आएगी, दोनों नहीं आ सकती। तो राजसमंद में खमनौर और गोगुंदा के बीच में है हल्दी घाटी। डॉक्टर गोपीनाथ शर्मा भी इसका समर्थन करते हैं कि हल्दी घाटी का युद्ध जो है 21 जून को हुआ था, ठीक है। तो अब आपको पता लग गया कि डॉक्टर गोपीनाथ शर्मा ने क्या कहा है कि 21 जून को ही हल्दी घाटी का युद्ध हुआ था, 21 जून ही आप याद रखिएगा। यहाँ पर देखिए एक तरफ मेवाड़ के जो महाराणा प्रताप होते हैं और दूसरे तरफ जो है वो मुगल शासक अकबर। तो यहाँ पर जो अकबर है उसका जो सेनापति होता है वह मानसिंह होता है और यहाँ पर दूसरा जो सेनापति होता है आसफ खां। इतिहासकार अल बदायूनी जो है वह इस हल्दी घाटी के युद्ध का पूरा व्याख्यान जो है वह लिखते हैं। मेहत्तर खां वह होता है जो कि झूठी अफवाह फैलाता है कि अकबर आ गया, अकबर आ गया, ठीक है। अभी हम थोड़ी स्टोरी पढ़ेंगे, यहाँ थोड़ा सा आप देखिए। सैयद अहमद, जगन्नाथ कछवा, ये सभी लोग अकबर की तरफ से हैं। वही मेवाड़ में जो महाराणा प्रताप हैं उनकी तरफ से हरावल भाग जो है यानी सेना का अग्र भाग। तो ये पूछा जा सकता है एग्जाम में हरावल भाग किसे कहते हैं, जो सेना का आगे का भाग होता है। तो यहाँ पर सेनापति हैं हाकिम खां सूरी, ठीक है। और उसके बाद झालावीदा, जिनको महाराणा प्रताप जो हैं उन्होंने राजचिन्ह या मुकुट धारण करने को दिया था। झाला मान है, रामशाह तंवर है ग्वालियर के, मान सिंह सोनगरा हैं, रामदास मेड़तिया हैं। वहीं जो सेना का पक्ष भाग है यानी पीछे का भाग है, हरावल जो दस्ता था वह था अग्रभाग, वहीं चंदावल भाग जो है वह सेना का पीछे का भाग है। यहाँ पुरोहित गोपीनाथ, जयमल मेहता, राणा पूंजा और भामाशाह, ठीक है। तो इन सबके नाम आप याद रखिएगा। भामाशाह देखिए इन्होंने अपनी सारी संपत्ति जो है वह राणा प्रताप को सौंप दी थी।
तो ये नाम जो है वो आपको याद रखने हैं। राणा प्रताप की तरफ से हाकिम खां सूरी, झाला बीदा, झाला मान, राम शाह तंवर, मान सिंह सोनगरा, रामदास मेड़तिया, पुरोहित गोपीनाथ, जयमल मेहता, राणा पूंजा और भामाशाह। वहीं पर देखिए दोबारा से देखिए मुगल शासक अकबर के साथ मानसिंह हैं, आसफ खां हैं, अल बदायूनी हैं, मेहत्तर खां हैं, सैयद अहमद हैं और जगन्नाथ कछवाहा। तो जगन्नाथ कछवाहा को याद रखिएगा, ये अकबर की साइड में था, ठीक है, क्योंकि कई जो लोग हैं वह ये सोच जाते हैं कि जगन्नाथ कछवाहा राजपूत था तो ये अकबर की साइड ना होकर कहाँ होगा, राणा प्रताप की तरफ होंगे, लेकिन ये अकबर की तरफ से थे। हल्दी घाटी के युद्ध में प्रताप द्वारा चेतक पर बैठकर भाले से हाथी, मर्दाना हाथी, तो मर्दाना हाथी जो है किसका था, यह मानसिंह का था। तो इस मर्दाना हाथी पर जो है मानसिंह बैठा हुआ था। वहीं दूसरी तरफ राणा प्रताप अपने घोड़े चेतक पर बैठकर उस पर भाले से क्या करते हैं, प्रहार करते हैं, लेकिन जो मानसिंह है वह बच जाता है और उसे ना लगकर जो हाथी को चलाने वाला जो होता है उसके लग जाता है। तो चेतक क्या होता है, यहाँ पर चेतक जो है उसका बैलेंस बिगड़ जाता है, चेतक घायल हो जाता है। प्रताप जो है चेतक के साथ जो है वह बलीचा उदयपुर चले जाते हैं, लेकिन जो घायल चेतक होता है उसकी वहाँ मृत्यु हो जाती है। तो जो चेतक है उसकी मृत्यु कहाँ होती है, बलीचा नामक स्थान पर। अब संकट के समय महाराणा प्रताप जो हैं उनके द्वारा झाला बीदा को मुकुट या राजचिन्ह दिया जाता है और यहाँ भामाशाह द्वारा अपनी सारी संपत्ति प्रताप को दे दी जाती है। वहीं दूसरी तरफ जो है बहुत घमासान जो है युद्ध चल रहा था, तो दूसरी तरफ मानसिंह ने देखा कि मुगल सेना जो है वह तितर बितर हो रही है, तो उसने क्या किया, जिहाद का नारा लगा दिया। जिहाद क्या होता है, देखिए मैंने लिखा है, अपने हक के लिए बुलाना और इनकार करने वालों से जंग करना। तो यहाँ पर जिहाद का नारा लगा दिया जाता है मानसिंह के द्वारा और मिहत्तर खां जो है वह झूठी अफवाह फैला देता है कि अकबर जो है वह आने वाला है, जिससे कि सारी सेना जो है एकजुट हो जाए दोबारा से। रक्तताल के मैदान में हकीम खां सूरी जो सेनापति था और झाला बीदा जो है वह शहीद हो जाते हैं। मुगलों की ओर से राजमुक्ता और गजराज और राणा की ओर से लूणा और रामप्रसाद का युद्ध होता है। अब ये क्या है, ये हाथियों के नाम है। तो मुगलों के हाथी का नाम है राजमुक्ता और गजराज और राणा की ओर से लूणा और रामप्रसाद, ये दोनों हाथी हैं। तो इनका क्या होता है, युद्ध होता है। तो इसी वजह से इन्हें इस युद्ध को हाथियों का युद्ध भी कहा जाता है। तो नाम याद रखना है।
एग्जाम में इस तरीके से पूछ लिया जाएगा कि राजमुक्ता, गजराज, लूणा ये क्या है, तो क्या बताएंगे आप? ये हाथियों के नाम हैं। ठीक है, राजमुक्ता, गजराज और मर्दाना ये मानसिंह के हाथी हैं। मानसिंह का हाथी का नाम है मर्दाना। लूणा और रामप्रसाद, जिसमें रामप्रसाद है प्रताप के हाथी का नाम, और वहीं अकबर के हाथी का नाम भी याद रखिएगा, उसके हाथी का नाम था हवाई। प्रताप हल्दी घाटी के युद्ध के बाद अपने घावों का इलाज करने के लिए यहाँ से कोल्यारी गांव चले जाते हैं। तो इनके जो साथी होते हैं प्रताप के, वो कहते हैं कि जब जो राजा है उसी का सेफ रहना बहुत जरूरी है, तो यहाँ से वो उसे भेज देते हैं राणा प्रताप को, और वह कोल्यारी गांव चले जाते हैं। वहां से वह कुंभलगढ़ जाते हैं और बाद में चावंड को अपनी राजधानी बनाते हैं। ठीक है, तो यहाँ देखिए, तो देखिए सबसे पहले जो है कहाँ गए थे? कुंभलगढ़, उसके बाद कोल्यारी गांव गए और उसके बाद चावंड गए। ठीक है, तो चावंड को इन्होंने अपनी राजधानी बनाया था। कर्नल जेम्स टॉड कहते हैं इस हल्दी घाटी को कि यह मेवाड़ की थर्मोपल्ली है। तो कर्नल जेम्स ने हल्दी घाटी को मेवाड़ की थर्मोपल्ली कहा है। अबुल फजल ने इसे खमनौर का युद्ध कहा है। बदायूं ने इसे गोगुंदा का युद्ध कहा है। ठीक है, और बदायूनी की जो पुस्तक है मुंतखब उत तवारीख, इसमें इन्होंने हल्दी घाटी के युद्ध का वर्णन किया है। ठीक है, तो ये भी आपको याद रखना है कि कर्नल जेम्स टॉड जो है मेवाड़ की थर्मोपल्ली किसे कहा है? हल्दी घाटी के युद्ध को कहा है। अबुल फजल ने क्या कहा है इसे? इसे खमनोर का युद्ध कहा है। और बदायूनी ने इसे क्या कहा है? गोगुंदा का युद्ध कहा है। यहाँ पर एक एक लाइन जो है वो आपको बिल्कुल अच्छे से याद रहनी चाहिए। बार बार वीडियो देखिए और इन नोट्स को बार बार पढ़िए। इसकी जानकारी जो है वह अमर काव्य वंशावली ग्रंथ और राज प्रशस्ति जो कि रणछोड़ भट्ट है, इसके राज प्रशस्ति के जो रचयिता हैं रणछोड़ भट्ट, यहाँ से भी हमें मिलती है। इसे बनास का युद्ध कहते हैं और यहाँ हाथियों का युद्ध हुआ तो इसे हाथियों का युद्ध कहते हैं। और यह अनिर्णायक युद्ध रहा क्योंकि राणा प्रताप जो है यहाँ से चले गए थे, तो यहाँ पर अकबर की विजय भी नहीं हुई है, इसीलिए इसे अनिर्णायक युद्ध कहा जाता है। हल्दी घाटी युद्ध के बाद अकबर ने प्रताप को पकड़ने के लिए सैन्य अभियान भेजे। अभी भी अकबर जो है शांत नहीं बैठा था, वह राणा प्रताप को पकड़ने के लिए दोबारा से सैन्य अभियान भेजता है। 15 अक्टूबर 1576 को अकबर जो है स्वयं मेवाड़ आता है और उदयपुर पर अधिकार कर लेता है और वहीं उदयपुर का नाम बदलकर क्या रख देता है? मोहम्मदाबाद।
अकबर जो है मानसिंह और आसफ खां से नाराज था। तो ये क्वेश्चन जो है एग्जाम में पूछा जा चुका है कि अकबर ने किसे हल्दी घाटी युद्ध के बाद जो है दरबार में आने पर रोक लगा दी थी। तो मानसिंह और आसफ खां इनसे जो है वह नाराज था, क्योंकि ये राणा प्रताप को पकड़ने में सफल नहीं हुए। उसके बाद दोबारा से ये अभियान भेजता है। तीन बार अभियान जो है वह शहबाज खां के नेतृत्व में भेजता है, लेकिन तीनों ही बार ये विफल होते हैं। एक बार 1577 में भेजता है, दूसरी बार 1578 में और तीसरी बार पंद्रह में भेजता है, लेकिन फिर भी ये क्या होता है, ये अभियान भी विफल रहता है। वहीं 1580 में अब्दुल रहीम खाने खाना के परिवार की महिलाओं को राणा प्रताप का जो बेटा था अमर सिंह, ये क्या करता है, बंदी बना लेता है। लेकिन प्रताप को जैसे ही खबर मिलती है वह ससम्मान उनको भिजवाने का आदेश दे देता है, क्योंकि राणा प्रताप जो है इनका युद्ध जो है, इनके शत्रु जो है वह महिलाएं नहीं थी, बच्चे नहीं थे, बल्कि जो गलत काम करने वाले लोग थे उनके खिलाफ कार्य करना था। ठीक है, तो जैसे ही राणा प्रताप को पता लगता है कि उनका पुत्र अमर सिंह जो है महिलाओं को उसने बंदी बना लिया है, तो क्या करते हैं, वह उन्हें ससम्मान जो है वह भिजवा देते हैं। अब देखिए हल्दी घाटी का युद्ध जो कि अनिर्णायक युद्ध रहा, राणा प्रताप वहां से चले गए थे। अक्टूबर पंद्रह सौ बयासी में दिवेर का युद्ध होता है। दिवेर कहाँ है? राजसमंद में है। यहाँ एक और मेवाड़ के प्रताप, उनके पुत्र अमर सिंह प्रथम होते हैं। दूसरी तरफ अकबर का जो गवर्नर होता है सुल्तान खां। तो दिवेर का युद्ध जो है किन किन के बीच में हुआ था? ये अमर सिंह प्रथम और सुल्तान खां के बीच में हुआ था। और इस युद्ध में सुल्तान खां जो है वह पराजित हो जाता है और वो मारा जाता है। वहीं कर्नल जेम्स टॉड जो है मेवाड़ का मैराथन कहते हैं दिवेर के युद्ध को, और हल्दी घाटी के युद्ध को ये क्या कहते हैं? मेवाड़ की थर्मोपल्ली कहते हैं। अकबर का जो अंतिम अभियान है वह कब होता है? पंद्रह सौ चौरासी में जगन्नाथ कछवाहा जो कि भारमल के बेटे थे इनको भेजा जाता है, लेकिन यहाँ पर भी वह असफल होता है। राणा प्रताप हैं वह अकबर की अधीनता यहाँ पर भी स्वीकार नहीं करते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर जो अभियान है, अंतिम अभियान अकबर का, वो कब होता है? पंद्रह सौ चौरासी ईस्वी में। किसे भेजते हैं? जगन्नाथ कछवाहा को। पंद्रह सौ पचासी ये साल रहता है जब अकबर की तरफ से कोई सैन्य अभियान जो है राणा प्रताप के लिए नहीं भेजा जाता। महाराणा प्रताप ने आमेर पर आक्रमण करके झालरा तालाब के निकट नीलकंठ महादेव का मंदिर बनवाया।
पंद्रह में महाराणा प्रताप ने चित्तौड़ और मांडलगढ़ को छोड़कर शेष राज्य पर अधिकार किया और चावंड को अपनी राजधानी बनाया। तो कुंभलगढ़ से ये कोल्यारा जो गांव था वहां पर आ गए थे और उसके बाद इन्होंने चावंड जो उदयपुर में है इसे अपनी राजधानी बना लिया था और मृत्यु पर्यंत तक ये चावंड को ही अपनी राजधानी बनाते हैं। 19 जनवरी पंद्रह सौ सत्तानवे को चावंड में जब सत्तावन वर्ष की उम्र में धनुष की डोरी चढ़ा रहे थे तो राणा प्रताप जो है वो घायल हो जाते हैं और जिस वजह से इनका देहांत हो जाता है। दाह संस्कार जो है वो चावंड के बांडोली गांव में ही इनका किया जाता है, जहां पर आठ खंभों की छतरी जो है राणा प्रताप की बनी हुई है, जो कि इनके बेटे अमर सिंह ने बनवाई थी। तो देखिए यहाँ पर मैंने हर चीज को लिख दिया है, ऐसा नहीं किया है कि मैंने आप लोगों को कई चीजें बताई हैं और जो कि आपको नोट्स में ना मिले। और यहाँ से बाहर देखिए आप लोगों के लिए कोई भी फैक्ट नहीं बचता है जो कि आपके एग्जाम में पूछा जाए। तो ये आपके लिए बहुत अच्छी बात है कि आपको सारी चीजें जो हैं वह यहाँ एक जगह पर ही मिल रही है, आप लोगों को कहीं भी भटकने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ये नोट्स जो हैं वो आप लोगों के लिए इतने रामबाण साबित होंगे एग्जाम के लिए, क्योंकि इतने ज्यादा ऑथेंटिक बुक से बनाए गए हैं कि आप लोग जो भी आंसर देंगे, जो भी चीजें याद करेंगे, वो एग्जाम में बहुत अच्छे से कर पाओगे। प्रताप ने देखिए विश्व वल्लभ नाम से आयुर्विज्ञान ग्रंथ की रचना करवाई जो कि संसार को प्रिय है। और इनके यहाँ पर पंडित थे कौन? चक्रपाणि मिश्र, जिनको इन्होंने संरक्षण प्रदान किया था, ठीक है, जो कि हम देख चुके हैं। तो कुछ एक दो लाइन और हैं जो कि आप याद रखिएगा कि प्रताप ने अपने दरबार में निशाउद्दीन चित्रकार से छह राग छत्तीस रागनियों के ध्यान चित्र बनवाकर और चावंड चित्र शैली को जन्म दिया। तो देखिए मेवाड़ में चावंड चित्र शैली को जन्म देने वाले कौन थे? राणा प्रताप थे, ठीक है। और इन्होंने ही सबसे पहले राज्य अभिषेक पद्धति चलाई थी। तो यहाँ पर ये टॉपिक जो है वो आपका पूरा होता है, कोई भी फैक्ट नहीं छूटे हैं। याद रखिएगा नोट में मैंने लिखा है कि जो राणा सांगा है इनकी छतरी मांडलगढ़ भीलवाड़ा में बनी हुई है, वहीं प्रताप की छतरी जो है वह बांडोली चावंड में है, ठीक है। कर्नल जेम्स टॉड जो है वो क्या कहते हैं कि आल्प्स पर्वत के समान अरावली में कोई ऐसी घाटी नहीं जो प्रताप के किसी न किसी वीर कार्य, उज्जवल विजय या उससे अधिक कीर्ति युक्त पराजय से पवित्र ना हुई हो। तो यहाँ कर्नल जेम्स टॉड जो है वो तारीफ में कहते हैं प्रताप की कि ये जो प्रताप थे, इनके जो कार्य थे इतने वीर थे, इतने उज्जवल थे कि यहाँ पर कोई भी घाटी ऐसी नहीं बची थी अरावली की कि जो कि पवित्र ना हुई हो।
एक और चीज है देखिए नोट में कि प्रताप ने चावुंडा माता का मंदिर चावंड में बनवाया। यहीं से मेवाड़ चित्र शैली की जो उपशैली है चावंड चित्र शैली का प्रादुर्भाव हुआ था। और चावंड चित्र शैली के प्रसिद्ध चित्रकार निसारुद्दीन थे। चावंड चित्र शैली के प्रसिद्ध चित्रित ग्रंथ ढोला मारू जो कि पंद्रह सौ बानवे में चित्रित हुआ। ठीक है, तो ये बिल्कुल अच्छे तरीके से टॉपिक कंप्लीट हो गया है। राणा प्रताप से संबंधित जो भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जाएगा तो आप बहुत अच्छे से करेंगे।
महाराणा प्रताप के बाद उनके पुत्र हैं अमर सिंह प्रथम। इनका जो शासनकाल रहा है पंद्रह सौ सत्तानवे से 1620 ईस्वी तक का रहा है। और देखिए इम्पोर्टेंट बात, बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट बात कि सबसे पहली जो मुगल मेवाड़ संधि होती है 5 फरवरी 1615 को, तो वह किसके समय होती है? अमर सिंह प्रथम के समय होती है। ठीक है, और ये संधि जो है इनकी मर्जी से नहीं होती है, बल्कि इनके पुत्र के दबाव में आकर की जाती है। मुगल बादशाह जहांगीर उस समय मुगल बादशाह थे, कौन? जहांगीर, तथा मेवाड़ के शासक अमर सिंह प्रथम के बीच में ये संधि होती है। युवराज कर्ण सिंह के दबाव के कारण अमर सिंह ने ये संधि की थी और इस संधि का प्रस्ताव लेकर जो आए थे शुभकर्ण और हरिदास। तो यहाँ पर जो है इम्पोर्टेंट लाइन क्या है कि वो मेवाड़ के जो शासक जिनके समय मुगल मेवाड़ संधि होती है तो वो कौन थे? अमर सिंह प्रथम। ठीक है, और उस समय मुगल बादशाह कौन है? जहांगीर है। तो ये आप ध्यान में रखें। इस संधि की जो है कई शर्तें थी। क्या शर्तें थी कि कुछ जो है शर्त मुगलों के लिए थी और कुछ शर्तें थी मेवाड़ के शासकों के लिए। इसमें शर्त रखी गई कि मेवाड़ का राणा मुगल दरबार में नहीं जाएगा, यानी जो महाराज होंगे, महाराणा जो होंगे, वो कभी भी मुगल दरबार में नहीं जाएंगे। दूसरा था कि मेवाड़ मुगलों को हजार घुड़सवारों सैनिकों की सहायता देगा, तो ये मेवाड़ के लिए शर्त थी। मेवाड़ का जो युवराज है वो मुगल दरबार में जाएगा, यानी कि राजा तो नहीं जाएंगे, महाराणा नहीं जाएंगे, लेकिन उनका जो पुत्र होगा तो वह मुगल दरबार में जाएगा। चित्तौड़ का किला मेवाड़ को वापस दिया जाएगा, लेकिन मेवाड़ उसका जो है पुनर्निर्माण नहीं करवाएगा। मेवाड़ के साथ जो है वो कोई भी अब वैवाहिक संबंध स्थापित नहीं किए जाएंगे। अब तक जो भी मेवाड़ मुगल वैवाहिक संबंध हो रहे थे तो वो अब समाप्त होंगे और कोई भी वैवाहिक संबंध नहीं किए जाएंगे। ऐसा मेवाड़ मुगल संधि जब होती है अमर सिंह के समय तो उसमें ये शर्त रखी जाती है। ठीक है, अमर सिंह इस संधि से जो है निराश थे, पुत्र के दबाव में आकर ही ये संधि करते हैं, परेशान थे, तो वे नौ चौकी नामक स्थान पर जाकर रहने लग जाते हैं और यहाँ इनकी मृत्यु हो जाती है अमर सिंह की 1620 ईस्वी में। इनकी छतरी जो है वो बनी हुई है उदयपुर में, आहड़ या महासतिया जिनको कहा जाता है। ठीक है, और जितने भी महाराणा हैं इनका जो है शमशान घाट है यहाँ पर। सबसे पहली छतरी जो है वो अमर सिंह की बनी। नेक्स्ट है अमर सिंह के पुत्र कर्ण सिंह। तो ये वो युवराज जो कि सबसे पहले मुगल दरबार में जाते हैं। 1620 ईस्वी से 1628 ईस्वी का समय है। मुगल दरबार में जाने वाला प्रथम राजकुमार हजार मनसब पर ये वहां गए थे। उदयपुर में इन्होंने कर्ण विलास और दिलखुश महल बनवाए। ठीक है, तो इंपॉर्टेंट लाइन यहाँ पर यही रहती है कि मुगल दरबार में जाने वाले ये प्रथम राजकुमार थे, ये इंपॉर्टेंट लाइन है। नेक्स्ट शासक है जगत सिंह प्रथम, 1628 से सोलह ईस्वी तक का है। तो इनके बारे में तो अभी तक नहीं पूछा गया है किसी भी एग्जाम में, चाहे वो फर्स्ट ग्रेड हो, सेकंड ग्रेड हो और थर्ड ही ग्रेड ही क्यों ना हो। ठीक है, अभी तक नहीं पूछा गया है। दानवीरता के लिए प्रसिद्ध थे ये। उदयपुर में इन्होंने जग मंदिर महलों का निर्माण पूरा करवाया। उदयपुर में जगदीश मंदिर बनवाया और इस जगदीश मंदिर को सपनों में बना मंदिर कहा जाता है। तो आप ये ध्यान में रखिएगा कि सपनों में बना मंदिर जो है उदयपुर में, यह किसने बनवाया? जगत सिंह प्रथम ने बनवाया। जगन्नाथ राय प्रशस्ति लिखवाई, जिसके लेखक कौन थे? कृष्ण भट्ट थे। ठीक है, तो यहाँ पर जो है आज हम यहीं तक करेंगे। नेक्स्ट वीडियो में हम करने वाले हैं मेवाड़ के राज सिंह, और ये जो है बहुत ही इम्पोर्टेंट शासक हैं, यहाँ से प्रश्न जो है वो बन सकता है। ठीक है, बहुत ही इंटरेस्टिंग तरीके से हम पढ़ेंगे मेवाड़ के राज सिंह और आपको वीडियो में ही याद भी हो जाएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप रिवाइज करिएगा। Thank you.